नमस्कार मैं हूँ पंकज्जा आज हम बात करते हैं यूपी में उपचुनाव को लेकर कॉंगर्स और समाजवादी पार्टी के बीच जारी किच-किच को लेकर एक बहुत पुराना नजम है जो आपने जरूर सुना होगा कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी बात जो लखनव से निकली है वो मुंबई तक पहुँच गई है यह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर यूपी में राहूल गांधी और अखलेस आदब की दोस्ती में दरार पड़ी तो फिर इसके गंभीर नतीजे महारास की चुनाव में भी पढ़ सकते हैं यानि उसकी च्छा छे उम्मीदवार पहली किस्त में और फिर साथ में उम्मीदवार की भी घोशना हो गई आप जानते हैं नौ सीटों पर उपचनाव होने हैं कॉंग्रेस पार्टी ने पांस सीटों के डिमांड की थी यह बात पुरानी हो गई है तो फिर मैं आपसे बात कर रहा हूँ क्यों क्योंकि उसमें एक नया ट्विस्ट आ गया है यह जो नया ट्विस्ट है वो यह है कि प्रियंका गांधी के प्रस्ताव पर भी अखले स्यादव बिल्कुल तैयार नहीं है और उन्हें कह दिया है कि आपको जो करना है कर लीजिए हमें जो करना है वो मैं यूपी में भी कर और महारास्ट में भी कर रहा हूं अभी तक महारास्ट में समाजवादी पार्टी पांच सीटों पर अपने उमीदवारों की घोशना कर दी है जबकि अभी तक उसका महाविकास अगाड़ी या फिर कॉंग्रेस से महारास्ट विधानसभा चुनाओ को लेकर कोई बातचीत शुरू नहीं हुई है और 12 सीटों पर अखलेस यादव की दावेदारी है हुआ यूँ है कि पेंच इसलिए फसा कि कॉंग्रेस ने पांच सीटों की डिमांड की समाजवादी पार्टी ने कहा आपकी पांच की गिंती से हमें कोई मतलब नहीं है पांच इसलिए कहा गया थ कि हर्याना में कॉंग्रेस की सरकार बन सकती है ऐसा हुआ नहीं अगले ही दिन अखलेस यादव ने छे सीटों पर अपने कैनिडेट डिकलेर कर दी और फिर बाद में उन्होंने एक और सीट पर मुझफर नगर की मीरा सीट मीरापूर सीट पर जहां भी कॉंग्रेस की दाव ये था कि गाजियाबाद सदर सीट और अलिगर्ड की खैर विधान सभा सुरक्षित सीट ये दो सीटें कॉंग्रेस को दे दी गई हैं अखलेस यादव की तरफ से बीच में प्रेंका गांधी जब मिली अखलेस यादव से तो उन्होंने फूलपूर सीट मांग लिया लेकि से भी समाजवादी पार्टी ने अपने उम्मीद्वार की घोशना करती हैं कॉंग्रेस इसलिए चाहती थी क्योंकि वहां से यानि प्रियागराज से जो सांसद हैं अभी कॉंग्रेस के वो हैं उज्वल रमन से वो कुछ मैनों पहले तक समाजवादी पार्टी में थे उनक ताकत मिली हैं फूल पूर से उनका emotional connect रहा है क्योंकि फूल पूर फूल पूर लोकसवा का हिस्सा है जहां कभी पंडित जवाल लाल नहरू वहां से लोकसवा के सांसद हुआ करते थी यह तो तर्क दिया गया एक दूसरा तर्क यह दिया गया कि यह जो दोनों सीटें गाजियाबाद और अलिगर्ड की खैर यह समाजवादी पार्टी हो या कॉंग्रेस हो दोनों के लिए जीतना बहुत मुश्किल है गाजियाबाद एक तरीके से पीजेपी के लिए सेफ सीट मानी जाती जैसे नौइडा गाजियाबाद यह सब सेफ सीटे हैं जहां सीट चाहती थी जहां वो बीजेपी को हरा सके उसके लिए फूलपूर मुफित सीट लग रही थी प्रियंका गांधी चाहती थी कि फूलपूर सीट उनके पास आ जाए अखले से अदब इसके लिए तयार नहीं हुए आज इस पूरे किचकिच में एक तरफ से कॉंग्रेस क सीट फूलपूर नहीं मिली तो किसी भी सीट पर चनाव नहीं लड़ेंगे यानि जितनी भी सीटे हैं अभी नौ सीटों पर उपचनाव हो रहे हैं वह समाजवादी पार्टी लड़ ले और हम समर्थन दे दे हलांकि कॉंग्रेस के रणनिती पहले कुछ दूसरे तरीके की आप देखिए सभी जहां जहां दस सीटों पर विधान सभा के उपचनाव होने अभी तो नौ पेरी हो रहे हैं सभी दस सीटों पर उसने एक समविधान सम्मिलन करवाया कॉंग्रेस ने जहां हर जगों पे खुद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजैर आई भी गए उ तरह से समाझवादी पाटी पर दवाब बनाया जा रहा था यह जो कहा जाता है कॉंग्रेस के बारे में कि जहां वहां अपने पार्टनर को बहुत कम देती है और जहां कॉण्गेस पार्टी कमजोर होती है वहां वह ज्यादा मांगती है यह मैं नहीं कह रहा हूँ, यह बात अखलेस यादब और उनके करिवी दोस्तों का कहना है अखलेस यादब आज अपने भतीजे तेजपरताप यादब का नामांकन कराने गए थे करहल वहाँ उपचनाव हो रहा है और अखलेस यादब यहीं से विधायक हुआ करते थे फिर वो कर्नावस से लोकसवा के सांसद बन गया वहाँ से जो जानकारी मिली है, वहाँ जो उन्होंने अपने करिवी नेताओं से बातचीत की है उन्होंने एक तरीके से मन बना लिया है कि भाया अब यूपी में कोई आगे बातचीत नहीं होगी केंद्री कॉंग्रेस के साथ दिक्कत ये भी है कि जो लोग बातचीत कर रहे हैं समाजवादी पार्टी के साथ वो चाहे अजयर आय हो या विनास पांडे वो बातचीत कर लेते हैं लेकिन फैसला लेने की बारी आती है तो फैसला राहूल गांधी ओपरिंका गांधी को करना होता है और इन दोनों से उन दो बड़े नेताओं तक मेसेज जाने में दो दिन तिन दिन लग जाते हैं इसलिए बातचीत नहीं हो पा रही है डेड लॉक हो गया है हम जब आप से बात कर रहे हैं और तब नामांकन की आखरी तारिक 25 है यानि अब 3-4 दिनी वचे हैं नामांकन करन की अगर ऐसा हो जाता है तो मुझे जो जानकारी मिली है गाजियाबाद सदर सीट से और अलिगट की खैर सुरक्षी सीट से कई समाजवादी पार्टी के नेताओं ने अखले से आदब से संपर किया है कि भईया जल्दी करिये नहीं होता है तो हम ही उस सीट से लड़े हैं एक्चुली हुआ ये है ना कि लोगसवाद चुनाव में जो समाजवादी पार्टी का अब तक का रिकॉर्ड तोड प्रदस्तन रहा जहां 37 सीटें जीत ली है उसके बाद से पार्टी के कार करता जो है ना उनका जोश हाई है उसे कहते हैं कहावत में की बंबं है तो इस ल सभी 9 सीटों पर समाजवादी पार्टी लड़ने को तैयार है तो मुझे लगता है कॉंग्रेस ने जो एक तरीके से ये ख़वर फैलाई है कि वो किसी सीट पर ना लड़ेंगे तो इसका नुकसान कॉंग्रेस को ही हो सकता है दूसरी बात अगर यहाँ पर बात नहीं बनी ह तो इसका असर महारास के चुनाव भी पड़ सकता है वैसे ही वहाँ यह जो तीनों हैं एंसीपी सरतवार गोट उसके बाद कॉंग्रेस और उद्धव ठाकरे के शिव सेना वहां सीटों के बटवारे को लेकर कई तरह के पेज फसे हुए हैं और ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि उ में कितना है दम कम से कम 2027 के लिए क्लियर तो हो जाएगा कि कौन कितने पानी में है आपस में ही और अगर ऐसा होता है तो नुकसान किसका आपकी राय का इंतजार है तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा नमस्कार